स्टूडेंट, लास्ट क्लास में हमने देखा था कि एक्सटेंशन मैनेजर किस तरह से काम करता है। हमने देखा था कि 1001 टूल को कहाँ से डाउनलोड करेंगे और आप उसे sketchup में किस तरह से इंस्टॉल करेंगे। हमने ये भी देखा था कि 1001 के टूल्स लार्ज टूल सेट से किस तरह से डिफरेंट है। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लार्ज टूल सेट को आगे कंटिन्यू करेंगे। हम देखेंगे कि लार्ज टूल सेट में चैम्फर और फिलेट किस तरह से काम करते हैं। हम देखेंगे कि एरे किस तरह से काम करता है। हम ये देखेंगे कि विंडो, डोर और स्टेयर्स किस तरह से प्लग एंड प्ले हैं और जस्ट आपके वन क्लिक से वो क्रिएट हो जाते हैं। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो है chamfer to the edge, move selected vertex, create a parallel edge, array, walls, grooves on walls, type of stairs, window frame and door frame, divide selected face into panel और ग्रिल। और ये जितने भी टूल्स हैं वो 1001 जो टूल सेट है, जो हमारा एक्सटेंशन है, ये उन्हीं के टूल है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। देखते हैं कि chamfer to the edge tools किस तरह से काम करता है। आ, ये जो एक आप कॉर्नर टेबल देख रहे हैं, इसका आप कॉर्नर देखेंगे तो ये चैम्फर कटा हुआ है। आ, कुछ इस तरह का अगर मुझे टेबल बनाना है, आपको ड्राइंग रूम में रखना है, बेडरूम में रखना है, किचन में रखना है, तो आप इसे किस तरह से क्रिएट करेंगे, आइए आज देखते हैं। और यहाँ पे आप टॉप व्यू में आते हैं और मैंने पैरेलल प्रोजेक्शन किया हुआ है। आ, मुझे एक कॉर्नर टेबल बनाना है और कॉर्नर का जो टेबल है वो आप कस्टमाइज होता है, आप कोई भी साइज ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं टेबल का जो आपके पास मेजरमेंट है, फॉर एग्जांपल वो मेरे पास है यहाँ पर 18-18 इंच अगर मेरे पास यहाँ पे मेजरमेंट है, आप यहाँ से करेंगे इसे आप 18 इंच कर सकते हैं, फिर आप इसे यहाँ से 18 इंच कर सकते हैं, फिर आप यहाँ से 18 इंच कर सकते हैं और आप इसे यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। आप क्या करेंगे, आप चैम्फर करेंगे यहाँ पर, आपने यहाँ क्लिक किया, आपने यहाँ क्लिक किया और यहाँ पे अगर आपने 9-9 इंच दिया, आपने ओके किया, तो ये कुछ इस तरह का आपके पास यहाँ पे ये चैम्फर आ जाएगा। आपने इसे एक्सट्रूड करेंगे, यहाँ पे आपने इसे एक्सट्रूड किया, आप, आप एक इंच का लेना चाहते हैं, यहाँ पर आपने एक इंच टाइप किया, ये आपके पास एक बेस आ गया इसका। आप इसे मेक ग्रुप कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, आप इसे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करना मैंने आपको बताया था कि कॉपी करके आप इसे यहाँ पे प्लेस करेंगे। आपने इसे यहाँ से कॉपी किया और आपने इसको हाइट दिया यहाँ पे 18 इंच।
जब आप इसे 18 इंच हाइट दोगे तो कुछ इस तरह का ये आपके पास आएगा। हम इसे मेजरमेंट कर सकते हैं यहाँ से लेकर, तो मेरे पास एक फुट छः इंच है यहाँ पर। मुझे क्या करना है कि इसका ये पोर्शन बनाना है। कैसे आप बनाएंगे? आप क्या करेंगे, ये आपका बेस तैयार हो गया। आप इधर डबल क्लिक करेंगे, आपने ऊपर का फेस सेलेक्ट किया, आप यहाँ पर आएंगे और आपने दिया वन इंच, तो यहाँ पे आप देखेंगे जो ऑफसेट है वो आपका यहाँ पे वन इंच हो जाएगा। आप क्या करेंगे, आप लाइन पे आएंगे और मैं यहाँ से लेकर यहाँ पे इसे कनेक्ट कर देता हूँ और आप यहाँ से लेकर इसे यहाँ कनेक्ट कर देते हैं। आप इसे एक्सट्रूड करेंगे, मैं इसे यहाँ पे एक्सट्रूड करता हूँ। मुझे कहाँ तक लेना है, मुझे इस पॉइंट तक, यहाँ पे मैंने लिया। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये कुछ इस तरह का डिज़ाइन हो गया। आप चाहते हैं कि मैं यहाँ पे इसे, आप देखेंगे कि जैसा मेरा पास रेफरेंस था बिल्कुल ये वैसा डिज़ाइन हो गया। तो इजी है यहाँ पर। आप इसमें शेल्फ बनाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि आप यहाँ पे कॉपी करते हैं इसे, आप यहाँ इस डिस्टेंस पे रखेंगे और आप इसके सेंटर में एक लेके आना चाहते हैं तो यहाँ से लेकर अगर मैं नौ इंच कर देता हूँ तो यहाँ पर ये नौ इंच के डिस्टेंस पे इसका ये शेल्फ आ जाएगा। तो काफ़ी इजी है ये, आप इस पे यूज़ कर सकते हैं इसे यहाँ पर। और मुझे ये नहीं चाहिए तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये कुछ इस तरह से। तो इजी था काफ़ी बनाना। आपको समझ आया होगा कि Chamfer की हेल्प से हम इसे किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। मैंने बहुत इजी एग्जाम्पल दिया आपको। एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम। आप टॉप व्यू में आएंगे और मेरे पास है यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है क्रिएट पैरेलल एज। जो क्रिएट पैरेलल एज है वो हमारे ऑफसेट की तरह काम करता है और यहाँ पर जो आप टेप मेजर टूल है ये कुछ कुछ उस तरह भी काम करेगा। तो देखते हैं कि ये किस तरह से वर्क करेगा। फॉर एग्जाम्पल आपको एक रूम के अंदर एक वॉल खड़ी करने आप कैसे करेंगे, आपने एक लाइन लिया यहाँ पर और आपने रूम लिया यहाँ पे ट्वेल्व फीट का और यहाँ पे जो आपने लिया वो लिया एटीन फीट का और यहाँ से भी आपने इसे ट्वेल्व फीट का लिया और यहाँ से भी आपने इसको कनेक्ट कर दिया। मुझे क्या करना है कि मुझे यहाँ पे वॉल्स बनानी है, तो आप कैमरे में जाकर पर्सपेक्टिव ले सकते हैं। आप यहाँ पर क्रिएट पैरेलल एज पे आएंगे और यहाँ पे पूछ रहे हैं कि कितना डिस्टेंस है, मैंने बोला नाइन इंच, आपने ओके किया। आपने यहाँ पे ये क्लिक किया, आपने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ आपने यहाँ पे क्लिक किया और आपने यहाँ पे क्लिक किया। आपने देखा कि यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे ये कुछ इस तरह का इसने मुझे पैरेलल लाइन दे दिया। आप इसे रिमूव करना चाहते हैं तो मैं यहाँ से रिमूव भी कर सकता हूँ, यहाँ से आप इसे रिमूव कर सकते हैं।
और यहाँ से मैं चाहता हूँ कि मेरे डोर जितना, अगर मैं साढ़े तीन चार फीट का यहाँ पे डोर लेना चाहता हूँ तो वो भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो आप कैसे करेंगे, आपने इधर सेलेक्ट किया इसे और यहाँ पे फिर आप गए पैरेलल एज पे, आपको चाहिए कितने का, आपने बोला तीन फीट छः इंच का, और आपने इसे यहाँ पे क्लिक कर दिया। आप अब इसको एक्सट्रूड करते हैं, यहाँ पे मैं अगर इसको एक्सट्रूड करूँगा तो आप देखेंगे कि आपका ये वॉल्स खड़े हो जाते हैं। यहाँ पे आपने टेन फीट किया, आप इसे मेक ग्रुप कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल दिया कि आपको अगर वॉल्स क्रिएट करने हैं तो आप इसकी हेल्प से वॉल कैसे क्रिएट करेंगे। आपको ऑफसेट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना आपको टेप मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी और आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। अगर मुझे इसे ऊपर का बनाना है यहाँ पर, और यहाँ से आप इसको, मैं अगर इसको सात फीट का दरवाज़ा छोड़ना चाहता हूँ तो मैं इसको तीन फीट कर सकता हूँ, मेक ग्रुप। तो काफ़ी इजी था, आपने देखा ये बनाना। आ, मैंने आपको बताया कि आप पैरेलल एज से किस तरह से इसको क्रिएट कर सकते हैं। ओके, एक और मेरे पास यहाँ पर एग्जाम्पल है। यहाँ पर मैंने एक बुक शेल्फ, यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरे पास एक बुक शेल्फ है और ये बुक शेल्फ की जो हाइट है वो 69 इंच है और जो इसकी विड्थ है वो है 31 इंच। अगर आपको ये बनाना है पैरेलल एज की हेल्प से तो आप कैसे बनाएंगे देखते हैं। आप फ्रंट व्यू में जाते हैं और आपने यहाँ पे जो मेरे पास मेजरमेंट है 69 इंच, यहाँ पे आप लाइन ले लेते हैं और यहाँ पे ये मेरी 69 इंच है और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं वो मेरी 31 इंच है यहाँ पर। और यहाँ पर भी आप आएंगे और देखेंगे कि 69 इंच है और आप इसे यहाँ पर, तो ये मेरे पास क्या हो गया, एक बेस आ गया। आप इसको एक्सट्रूड करते हैं तो मैं इसे 0.5 इंच ले लेता हूँ। 0.5 इंच का हो गया कि हाफ इंच का मेरे पास यहाँ पे ये वुड है। आप मेक ग्रुप कर देते हैं इसे, आप मेक ग्रुप भी कर सकते हैं और फेस पे जाकर भी एज कर सकते हैं। आ, मुझे क्या करना है, आप यहाँ पे रेफरेंस देख रहे हैं कि इसके कॉर्नर के अंदर यहाँ पे शेल्फ, इसका बॉर्डर बना हुआ है और बीच में भी यहाँ पे शेल्फ बने हुए हैं। तो कैसे करेंगे, आप यहाँ पर आएंगे, मैं फेस पे जाता हूँ, आप पैरेलल एज पे जाएंगे, मुझे कितने का चाहिए, 0.5 मुझे चाहिए। आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ से ये नीचे, आपने यहाँ से ये नीचे किया, आपने यहाँ से नीचे किया, और मुझे इसे अब एक्सट्रूड करना है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे फेस पे जाते हैं, आप इसे एक्सट्रूड कर सकते हैं। अगर मैं इसको यहाँ से एक्सट्रूड कर रहा हूँ तो एक्सट्रूड करने में जो इसकी डेप्थ है वो एक फीट है। तो आप क्या करेंगे, इसे एक्सट्रूड कर देते हैं। मैंने वन फीट लिया यहाँ पे, फिर आप यहाँ पे आए, आपने यहाँ पे वन फीट लिया, फिर आप यहाँ पर आए, फिर आपने यहाँ पे वन फीट लिया। तो आपने देखा कि यहाँ में मेरे को मैंने एक इसका बॉर्डर बना दिया है। आ, जो मेरा बुक शेल्फ है, मैं इनको एक बार हाइड कर सकता हूँ। ये दो ऑब्जेक्ट मैंने बनाए थे, मैं इनको हाइड कर सकता हूँ। यहाँ पे आपने इसे हाइड कर दिया। और ये जो मेरे पास बुक शेल्फ है, मैंने इसका यहाँ पर ये, अब आप यहाँ पर आते हो और जो यहाँ पे मुझे ये आप देख रहे हो, ये आ, मुझे यहाँ पर तीन इंच ऊपर चाहिए यहाँ से। तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर आएंगे और मुझे यहाँ पे तीन इंच का यहाँ से, और फिर मुझे यहाँ पे चाहिए हाफ इंच, पॉइंट फाइव कर देते हैं और मैं इसे यहाँ से, और आप इसे एक्सट्रूड कर देते हैं। आप एक्सट्रूड कहाँ तक करेंगे इसे, यहाँ तक, थोड़ा सा पीछे तक करूँगा मैं। एक बार इसको थोड़ा सा और पीछे ले जाता हूँ मैं इसको। यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे और मुझे बिल्कुल यहाँ तक नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ कि पॉइंट फाइव में इसे अंदर ले जाऊँ। यहाँ पर मैंने ये क्रिएट किया, मुझे यहाँ पर एक वुड लगाना है। आप क्या करेंगे, आप यहाँ से लेकर और यहाँ पर आपने ये एक्सट्रूड कर देंगे इसे, और मैं इसे अंदर की तरफ यहाँ पर क्रिएट कर देता हूँ। Triple click and make group. तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये कवर हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है कि इसके बीच में आपको शेल्फ चाहिए। आ, पहले मैं मेजरमेंट देख लेता हूँ कि मुझे कितना मेजरमेंट है। आप क्या करेंगे, टेप टूल लेंगे, आपने यहाँ क्लिक किया, आपने यहाँ क्लिक किया और मेरे पास है पाँच फुट पाँच इंच। पाँच फुट पाँच इंच का मतलब क्या है कि बारह पंजे साठ और sixty five inch, sixty five inch और सिक्सटी फाइव इंच पे अगर मैं आधे आधे इंच का मैं इसे निकाल देता हूँ यहाँ पर, मेरे पास जो बचेगा वो सिक्सटी फोर बचेगा। और मैं सिक्सटी फोर को अगर तीन से भाग करूंगा तो मेरे पास twenty one point three inches बचेगा। तो देखते हैं किस तरह से करेंगे। आप सेलेक्ट करते हैं इसे और जो मेरा पास मेजरमेंट आ रहा है वो ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री आ रहा है यहाँ पर। आ, मैं यहाँ से इसे तीन पार्ट में डिवाइड करूँगा तो मेरे पास जो मेजरमेंट आता है वो 21.3 आया, आपने इसे ओके करेंगे। यहाँ पर मुझे 0.5 इंच यहाँ पर चाहिए, तो आपने क्या किया, 0.5 आपने यहाँ पे इसे लेके आया, फिर आप यहाँ पर आए, फिर आप आया 21.3 और फिर आप यहाँ पर आएंगे, आपने बोला 0.5। यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर तीन पार्ट में डिवाइड हो गया ये। आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर आएंगे और मैं इसे एक्सट्रूड कर दूंगा, फिर आप यहाँ पर आएंगे यहाँ पे, तो आपने देखा कि ये मेरा तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। आप क्या करना है, आपको इसको सेंटर आपका बनाना है इसे, जहाँ पर आप रेफरेंस में आप देख रहे हैं, मेरे पास यहाँ पे सेंटर में भी आप रेफरेंस में देख रहे हैं, मेरे पास सेंटर में भी इसके दो पार्ट हुए हैं। तो वो कैसे करेंगे आप, आप बहुत आसान तरीके से बता रहा हूँ मैं आपको। आप इस कॉर्नर से लेकर और इस कॉर्नर तक का एक एक्सट्रूड करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट किया और ये रेक्टेंगल को मैं यहाँ से मूव कर देता हूँ कि आपको अच्छी तरह समझ आए। आप यहाँ से 0.5 का एक पार्टीशन काट सकते हैं। आपने मेक ग्रुप किया। आप क्या करेंगे कि आप इसके ये सेंटर पे आएंगे और इस सेंटर को आप इस वुड के सेंटर, सेंटर कैसे मिलेगा, जो ये पॉइंट है ये इसका सेंटर है, तो यहाँ पर मैंने इसे सेंटर में प्लेस कर दिया। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे पास ये एक बुक शेल्फ बन गया है। यहाँ पर यहाँ पर जो मैंने 0.5 इंच के यहाँ पर मैंने फट्टे लिए हैं और जो मैंने इसका मेजरमेंट लिया है वो 69 इंच है और विड्थ है वो 31 इंच है। आप यहाँ से मेजरमेंट कर सकते हैं। यहाँ से मैं इसको मेजरमेंट कर लेता हूँ, तो दो फीट सात इंच, चौबीस और सात इकतीस इंच का यहाँ पर आप देख रहे हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मेरा एक बुक शेल्फ बन गया जो मैंने पैरेलल एज की हेल्प से मैंने इसे क्रिएट किया है। तो चलिए आगे देखते हैं, आगे और हम क्या क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पर एक लाइन आपने ड्रॉ किया, आप इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और आपने इसे 10 फीट का एक लाइन ड्रॉ किया। आप चाहते हैं कि आप एक एरे चाहते हैं कि आपके पाथ के ऊपर कोई ऑब्जेक्ट आपने क्रिएट किया और आप चाहते हैं कि वो उसी डायरेक्शन में जाए। आ, आप यहाँ पर एक आपने एक लाइन क्रिएट किया, फिर आपने यहाँ पर एक सर्कल क्रिएट किया, आपने इसे एक्सट्रूड कर दिया, आपने इसे 2 फीट का कर दिया, आपने इसे यहाँ पर ट्रिपल क्लिक किया और आपने इसे मेक ग्रुप किया। ये आपके कहाँ काम आ सकता है, जहाँ पे आप एक बालकनी बना रहे हो और बालकनी में आप चाहते हैं कि मैं वहाँ पर इस तरह के ग्रिल लगाना चाहता हूँ तो आप इसे यहाँ पे, मैं इसे क्रिएट कर देता हूँ। प्रोसीजर क्या है ध्यान से देखिएगा। मैंने एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे, ये मेरा ऑब्जेक्ट है। आप क्या करेंगे, आप एरे पे जाएंगे, यहाँ से ये पूछता है कि दोनों एंड पे आना चाहिए, यस दोनों एंड पे आना चाहिए, नंबर ऑफ कॉपी टेन चाहिए। यहाँ पर आप बिल्ड एरे करेंगे, आपने क्या करेंगे, आप यहाँ से लाएंगे इसे यहाँ पर। आप क्या करेंगे, इसे सिलेक्ट करेंगे, आप एरे पे जाते हैं, आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक किया और फिर आपने इसे यहाँ पे क्रिएट किया। तो आपने देखा कि ये इसने इसकी कॉपीज लेकर और यहाँ पे टेन आपकी कॉपीज यहाँ पे अरेंज कर दी। आप देख रहे हैं कैसे किया। देखिए आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे, आप यहाँ पे आएंगे एरे पे, आपने क्लिक किया, यहाँ पे आपसे ये पूछेगा, यहाँ पे ये आपसे पूछेगा कि नंबर ऑफ कॉपीज कितने चाहिए और आपको एंड से प्लेस, आपको बोथ एंड पे चाहिए, यस मुझे बोथ एंड पे चाहिए, बिल्ड एरे करेंगे। आपने यहाँ पे ये क्लिक किया और फिर आपने इसे यहाँ पे क्लिक किया, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे पास दस यहाँ पर ऑब्जेक्ट लग गए हैं। ये कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकते हैं आपके, आप किसी चीज़ को कॉपी करके लगाना चाहते हैं तो आप कॉपी करके भी लगा सकते हैं और एरे करना चाहते हैं तो आप एरे भी कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल दिखाता हूं मैं आपको। फॉर एग्जाम्पल आपको एक, ये जो मैं आपको बता रहा हूं बहुत बेसिक एग्जाम्पल से थ्रू बता रहा हूं, आगे जाकर हम इसको ऑब्जेक्ट में भी अप्लाई करेंगे, लेकिन मैं आपको एक फंडा समझा रहा हूं कि टूल्स किस तरह से काम कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पर ये एक सिलेंडर लिया और आपने ये सिलेंडर को यहाँ पे प्लेस किया और मैं ये चाहता हूँ कि ये सिलेंडर इसके यहाँ पे चारों तरफ आना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, आप इसके सेंटर से यहाँ पे, इसके सेंटर से एक ऐसे ऊपर की तरफ आप एक लाइन क्रिएट कर देंगे। देखा आपने एक लाइन क्रिएट कर दिया मैंने। आपने इसे सिलेक्ट किया ऑब्जेक्ट को, आप एरे पे आते हैं, मेरे पास यहाँ पे एक एरे है और यहाँ पे 360 डिग्री है और आपको नंबर ऑफ आइटम कितने चाहिए, 30। आपने बिल्ड एरे किया, आपने यहाँ क्लिक किया और फिर आपने यहाँ पे क्लिक किया। अब आप देखेंगे कि आपके सर्कल के चारों तरफ यहाँ पर ये सिलेंडर प्लेस हो गए हैं। अगर आपने कोई राउंड टेबल बनाना है तो राउंड टेबल के चारों तरफ अगर आप चेयर रखना चाहते हैं तो सेम एग्जाम्पल आपका काम आएगा। फॉर एग्जाम्पल ये आपकी चेयर है, आप क्या करेंगे, यहाँ पर आएंगे और मुझे कितने चाहिए, फोर, आपने फोर क्रिएट किया। आप यहाँ पे थ्री कर दे, ऑलरेडी एक मेरा बना हुआ है बिल्ड एरे। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप ऊपर की तरफ आ, आपको आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे एरे है, आपको कितना चाहिए, फोर, मैंने यहाँ पे फोर क्लिक किया और आप यहाँ ऊपर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ चारों तरफ आपके चेयर्स आ जाएंगी। आप टॉप व्यू में जाएंगे और यहाँ पर आप क्या करेंगे, आपने लाइन लिया, यहाँ पर आपने ये 15 फीट, यहाँ पर आपने किया ये 10 फीट और यहाँ पे भी 15 फीट। आप क्या करेंगे, आपने ये जो बनाया रेक्टेंगल, मैं चाहता हूँ कि इसमें मैं, मैंने यहाँ पे जो लाइन क्रिएट किया, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे एक वॉल क्रिएट, आपने क्लिक किया, ये वॉल की थिकनेस पूछता है, आपने बोला 9 इंच, और ये हाइट पूछेगा, आपने बोला 10 फीट। आपने बिल्ड वॉल किया, आप यहाँ से क्लिक करेंगे, फिर आपने यहाँ पे क्लिक किया, फिर आपने यहाँ पे क्लिक किया, फिर आपने यहाँ, और आप एंटर करेंगे। जब आप एंटर करेंगे तो ये आप देखेंगे कि जो यहाँ पे आपका वॉल क्रिएट हो गया। यहाँ पर काफ़ी इजी है वॉल बनाना। मैंने यहाँ पे, आ, यहाँ से वॉल से मैंने वॉल क्रिएट किया। फॉर एग्जांपल आपके पास टॉप में आप जा रहे हैं और आपके पास इस तरह से कुछ वॉल है। अगर ये वॉल आप क्रिएट करना चाहते हैं तो काफ़ी इजी है यहाँ पे वॉल क्रिएट करना। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर आपने यहाँ क्लिक किया, फिर आपने यहाँ क्लिक किया, आपको जस्ट ट्रेस करना है। आप यहाँ पे ट्रेस करते जाएंगे और आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके यहाँ पे ये वॉल क्रिएट होगी। तो काफ़ी इजी है वॉल क्रिएट करना, आ, बहुत बढ़िया, आ, बहुत काफ़ी इजी है। आ, यहाँ पर नेक्स्ट है मेरे पास विंडो, देखते हैं कि विंडो कैसे क्रिएट करेंगे। अभी मैंने वॉल क्रिएट किया था, आप कैमरे में पर्सपेक्टिव पे आ जाते हैं, आप जिस फेस पे आपको बनाना है आप उसे सिलेक्ट करेंगे, आप यहाँ पर विंडो पे क्लिक करेंगे, आपको जो विड्थ और हाइट चाहिए आप यहाँ पे कर सकते हैं। क्रिएट ओपनिंग करेंगे आप, आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, आप सेंटर में लेके आएंगे जितना ऊपर आपको चाहिए यहाँ पर आप, और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका ये विंडो क्रिएट हो गया। तो काफ़ी इजी है बनाना आपके लिए, आप बना सकते हैं। आप फिर इस फेस पे गए, आपने फिर सेलेक्ट किया, आपको आपने दिया हुआ है यहाँ पर, और आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे, ये एक और विंडो आ गया। तो आपने देखा कि यहाँ पर मेरे पास वॉल के अंदर विंडो के लिए जो मैंने यहाँ पे स्पेस दिया है वो क्रिएट करना हो तो कैसे करेंगे। आप ये चाहते हैं कि मेरे पास जो यहाँ पर विंडो के लिए मैंने स्पेस दिया है, यहाँ पर मैं विंडो भी क्रिएट करना चाहता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पे फ्रेम होता है, आप क्या करेंगे, आप एक रेक्टेंगल क्रिएट करते हैं यहाँ पर, आप फ्रेम पे आएंगे और मेरे पास क्या है कि आपको फ्रेम की डेप्थ कितनी देनी है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर इसे 9 इंच दे दिया। यहाँ पे आपको एक्सट्रूशन डेप्थ कितना देना है फॉर एग्जांपल यहाँ पे, और यहाँ पर आपको बता भी रहा है कि ये डी टू है, डी टू यहाँ पे ये डी है, डी मेरा मैंने 9 इंच का लिया, ये मेरा डी टू बता रहा है। यहाँ पे मेरा डब्लू वृत्त बता रहा है, यहाँ पे वृत्त कितनी चाहिए यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर मुझे चाहिए 3 इंच, मैं यहाँ पे 3 इंच दे सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास ये अंदर की बता रहे हैं, तो मुझे अभी नहीं चाहिए, मैं यहाँ पर रहता हूँ। आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि मेरे पास यहाँ पर ये विंडो क्रिएट हो गया। काफ़ी इजी था, मैं कलर चेंज कर देता हूँ तो मेरे पास ये विंडो आ गया।
डोर बनाना चाहता हूँ तो डोर के लिए आप यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर ये किया, मुझे यहाँ से जो चाहिए वो तीन फीट छः इंच का डोर चाहिए, आपने ओके किया। तो फॉर एग्जांपल मेरे यहाँ पे मेरे पास डोर आ गया। आ, मुझे यहाँ पे डोर के लिए यहाँ पे मैं हाइट दे देता हूँ। आप यहाँ पे सात इंच की हाइट दे, सात फीट की हाइट दे सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास मैं यहाँ पे सात फीट की हाइट दे देता हूँ, ओके। और मैं इस वॉल के यहाँ पर मैं यहाँ पर एक डोर बनाना चाहता हूँ। एक सिंपल सा एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ आपको। आपने इसको सिलेक्ट किया और आप इसे एक्सट्रूड कर सकते हैं। आपने इधर ये फ्रेम बना दिया। आप क्या करेंगे, आपने ये लाइन से बाहर निकलते हैं, मुझे लाइन नीचे डिलीट कर देते हैं। आप यहाँ से एक रेक्टेंगल लेंगे, आप यहाँ पे डोर पे जाते हैं और डोर पे भी मैं डेप्थ दे देता हूँ आपको। नाइन इंच की डेप्थ चाहिए, यहाँ पर डेप्थ कितनी चाहिए, फ्रेम विड्थ कितनी चाहिए, मैंने ले ला तीन इंच चाहिए, ठीक है। इस तरह से आप और आप इधर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका ये फ्रेम तैयार हो गया। काफ़ी इजी था फ्रेम बनाना। यहाँ पे जैसे मैंने विंडो बनाई आप उसी तरह यहाँ पे फ्रेम भी क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पर ये अलग अलग वॉल्स बनी हुई हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरे पास अलग अलग वॉल्स बनी हुई हैं। और मैं इस वॉल्स के अंदर आप जब इसको सेलेक्ट करते हैं तो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि कुछ ग्रूव्स आने चाहिए। यहाँ पे ग्रूव कैसे काम करेंगे, आपने क्लिक किया और अभी मैं बेसिक सेटिंग पे जाता हूँ, मैं क्रिएट ग्रूव करता हूँ और मैं इस कॉर्नर पे मैंने ग्रूव किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये एजिस में यहाँ पे ग्रूव्स आ गए, देख रहे हैं। मैं इसे कंट्रोल जेड कर देता हूँ यहाँ पर। आप फिर फेस सेलेक्ट किया आपने, आप फिर ग्रूव्स पे आते हैं। आप क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर आपको बता रहा है कि नंबर ऑफ ग्रूव्स आपको कितने चाहिए। मेरे को पाँच की जगह अगर मैं दस ले लेता हूँ यहाँ पर और अब क्रिएट करता हूँ यहाँ पर, तो आप देखेंगे कि ये मेरी पूरी वॉल में यहाँ पे दस आ गए। यहाँ पर देख रहे हैं आप, इजी है काफ़ी। नेक्स्ट आता है मेरे पास यहाँ पर स्टेयर्स हैं, अलग अलग टाइप के स्टेयर्स हैं। देखते हैं कि स्टेयर्स जब आपको बनाना हो तो किस तरह से बनाएंगे। आपको एक लाइन क्रिएट करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लाइंस पे आता हूँ और मैंने यहाँ पे 12 फीट की मैंने यहाँ पे ये ले लिया। आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे स्टेयर्स पे जाते हैं। ये स्टेयर्स, ये जो स्टेयर्स हैं ये बिल्कुल स्ट्रेट स्टेयर्स हैं। यहाँ पे अलग अलग टाइप है। बी टाइप में अलग स्टेयर्स होंगे, यहाँ पर ए टाइप में अलग होंगे, सी टाइप में अलग होंगे और यहाँ पे डी टाइप में अलग होंगे। तो अगर आपको ए टाइप के स्टेयर को यूज़ करना आ जाता है तो आप कर पाएंगे। मैं अभी बेसिक सेटिंग में आते हैं। आप यहाँ से लेकर और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके ये स्टेयर्स यहाँ पर आ गए।
फॉर एग्जांपल ये आपने लाइन क्रिएट की है, यहाँ पे आपने स्टेयर्स पे आते हैं, जहाँ पहले पॉइंट पे आप क्लिक करेंगे और फिर जहाँ पे आप सेकंड पॉइंट पे क्लिक करेंगे, स्टेयर्स वहाँ से स्टार्ट होंगी। आप देख रहे हैं ये वहाँ से स्टार्ट हो रही है। और एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, आप यहाँ पर आए, आप ये लाइन को सिलेक्ट करते हैं, मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। स्टेयर्स बनाना काफ़ी इजी है और इंटरेस्टिंग है। आप सेकंड पे आते हैं, यहाँ पर आपने बिल्ड स्टेयर केस, अभी मैं यहाँ पे सेटिंग कुछ भी चेंज नहीं कर रहा, जस्ट हम देख रहे हैं कि क्रिएट कैसे करेंगे। यहाँ पर आप आए तो क्या किया कि यहाँ से मैंने इधर क्लिक किया तो यहाँ से मेरी स्टेयर स्टार्ट हुई और यहाँ से आप इसे टर्न कर सकते हैं। अब मैं लाइन को यहाँ पर मैं कॉपी कर लेता हूँ, मैं इसके चार पांच कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे एक्स फाइव कर देते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि काफ़ी सारे स्टेयर्स आ गए हैं। ओके, आ, क्या करेंगे आप यहाँ पे आते हैं स्टेयर्स पे, आप, आप यहाँ पे स्टेयर्स पे आते हैं तो यहाँ पे जो आपको ए दिखा रहे हैं, यहाँ पर आप जब इधर क्लिक करते हैं तो ये आपको दिखाता है कि ए क्या चीज़ है। ए आपकी विड्थ है, फॉर एग्जांपल मैंने तीन फीट ले लिया। आ, यहाँ पे डेप्थ है, जो सी दिखा रहा है वो यहाँ पर आपको डेप्थ दिखा रहा है कि आपका डेप्थ कितना होना चाहिए, तो मैं इसे बाय डिफॉल्ट रखता हूँ। कितनी आपकी सीढ़ियाँ यहाँ पे चढ़नी चाहिए, तो टेन ठीक है, मुझे अभी ज़्यादा नहीं चाहिए। और यहाँ पर जो ये जी दिखा रहा है, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हैंडल की हाइट कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे मैंने हैंडल की हाइट दिया। यहाँ पर आपको बी दिखा रहा है, बी के अंदर यहाँ पर ये हाइट कितनी होनी चाहिए, मैं बाय डिफॉल्ट रखता हूँ। यहाँ पर आता है गैप इन बिटवीन, मतलब कि इनके बीच में गैप कितना होना चाहिए, मैंने तीन फीट का गैप दे दिया। ऊपर कितनी होनी चाहिए, टेन होनी चाहिए, और हैंडल मुझे ऊपर में भी तीन फीट पे चाहिए। आपने बिल्ड स्टेयरकेस करते हैं, आप यहाँ से लेकर और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से स्टार्ट होना शुरू होता है। और यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास कस्टमाइज आपकी स्टेयर्स क्रिएट हो गए। यहाँ पर देख रहे हैं आप, आपके यहाँ पे कस्टमाइज स्टेयर बन गए। आप ये चाहते हैं कि यहाँ पर मैं जो मेरे यहाँ पे अगर मुझे हैंडल बनाने हैं वो कैसे बनाएंगे, आप यहाँ पर आएंगे, आपने सेलेक्ट किया, आप क्या करेंगे, आप इसे यहाँ पे आएंगे और मेरे पास क्या होता है यहाँ पे फॉलो मी टूल, आप यहाँ पे फॉलो मी टूल पे आएंगे और आप इधर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका यहाँ पे ये हैंडल क्रिएट हो गए। यहाँ पे मेरे ये पाइप देख रहे हैं आप, ये क्रिएट हो गए। तो काफ़ी इजी था बनाना। अगर आपने फॉलो मी टूल्स की अगर आपने प्रैक्टिस किया है, मैंने दो क्लास पहले बताया था, तो आप बहुत आसानी से इसे काम कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास स्टेयर्स हैं, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टेयर्स पे, आप यहाँ पे लाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लाइन को सिलेक्ट किया हुआ है, आपने एक लाइन को सिलेक्ट किया, आप यहाँ पर आएंगे, आपने यहाँ से लेकर यहाँ पे क्लिक किया तो देखेंगे कि ये थोड़ा अलग टाइप के स्टेयर्स केस हैं, बीच में स्पेस नहीं है, साइड में यहाँ पर। ये कमर्शियल प्लेस पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सारे जो जितने भी आपने स्टेयर देखे वो लगभग सेम क्रिएट होते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक लास्ट स्टेयर्स बता रहा हूँ। आपने यहाँ पर एक लाइन क्रिएट किया और लाइन को मैंने यहाँ ऊपर की तरफ क्रिएट किया। यहाँ पे मेरे पास ये राउंडेड स्टेयर्स है, मैं अभी चेंज नहीं करता। आपने यहाँ क्लिक किया, फिर आपने यहाँ ऊपर क्लिक किया। आप क्लिक करके थोड़ी देर वेट करेंगे तो यहाँ पे आपको ये स्टेयर्स क्रिएट हो जाएंगे। यहाँ पर आपने देखा कि ये यहाँ पे ये स्टेयर्स क्रिएट हो गए। आपने देखा काफ़ी इजी था स्टेयर्स बनाना ये। अब जो स्टेयर केस हैं ये प्लग एंड प्ले हैं, जस्ट आपको क्रिएट करना है और फिर इसको एडिट करके आप काम कर सकते हैं इसमें। आ, यहाँ पर हम विंडो पे काम कर रहे थे, आपने देखा था हमने विंडो बनाए थे यहाँ पर। आ, यहाँ पर एक और विंडो टाइप है, आप क्या करेंगे, आप रेक्टेंगल लेते हैं यहाँ पर और यहाँ पर आप विंडो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्रिएट विंडो फ्रेम आता है, आपने क्लिक किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे पास विंडो के अंदर यहाँ पे आ, यहाँ पे ये डिफरेंट टाइप के विंडो आगे, बीच में ग्लास भी है यहाँ पे और डिज़ाइन भी है यहाँ पर, आप देख रहे हैं। एक और एग्जांपल देख लेते हैं यहाँ पर, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं आप आते हैं और आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर एक रेक्टेंगल आप लेंगे, आप यहाँ पे क्लिक किया आपने और अभी मैं कोई भी सेटिंग पे चेंज नहीं कर रहा, आप क्रिएट फ्रेम पे क्लिक करते हैं। आपने देखा कि जैसे ही मैंने क्रिएट फ्रेम पे क्लिक किया तो यहाँ पर, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बीच में वो विंडो टाइप का ये बनाएगा। आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पे जो मेरे पास वृत्त और हाइट है, फॉर एग्जांपल मैं तीन तीन इंच ले लेता हूँ यहाँ पर, आपने यहाँ पे तीन तीन इंच लिया। कॉलम स्पेस ले लेता हूँ मैं यहाँ पर तीन इंच का, कॉलम स्पेस फॉर एग्जांपल मैं वन इंच का ले लेता हूँ और रो स्पेसिंग भी मैं वन इंच की ले लेता हूँ और एंगल मैं फोर्टी फाइव ले लेता हूँ। और मैं इसको अब क्लिक करेंगे आप तो आप देखेंगे कि कुछ इस तरह के आपके जो वॉल्स आपके विंडो के अंदर जो डिज़ाइन है वो आपका कुछ इस तरह से क्रिएट हो जाएगा। तो काफ़ी इजी है ये इस पे काम करना। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास ये विंडो है, यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। मैं इसी विंडो पे आपको अलग-अलग एग्जांपल दे रहा हूँ यहाँ पर। आ, यहाँ पे आपने एक रेक्टेंगल लिया, मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल लिया, आपको इसमें फ्रेम क्रिएट करना है। यहाँ पे मैंने फ्रेम क्रिएट किया है, आप देख रहे हैं कि फ्रेम आ गया। आप इसको यहाँ पे सेलेक्ट करके आप इसे अंदर की तरफ भी प्लेस कर सकते हैं। ये अंदर की तरफ प्लेस हो गया। मुझे इसका यहाँ पे ग्लास नहीं चाहिए फॉर एग्जांपल, तो मैं अभी डिलीट कर देता हूँ। ये ग्लास इस तरह से आप डिलीट कर सकते हैं। मेरे पास क्या है कि मैं यहाँ पे मेरे पास लोवर्स आते हैं आ, किस तरह से काम करते हैं देखते हैं। आपने क्लिक किया, आप अभी बेसिक सेटिंग पे ही रहते हैं, आपने यहाँ पे क्लिक किया। आप क्या करेंगे, आपने एक रेक्टेंगल क्रिएट किया है यहाँ पर और आपको यहाँ पे मेरे पास आप क्लिक करेंगे तो मेरे पास लोवर्स हैं। देखते हैं कैसे सिलेक्ट करेंगे। आपने क्लिक किया और मैंने यहाँ पे अभी कोई सेटिंग चेंज नहीं की है, आपने यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग में ये कुछ इस तरह के आपके लोवर्स आते हैं। देख रहे हैं आप, एक बार कंट्रोल जेड कर देते हैं, फिर आप दोबारा क्लिक करते हैं यहाँ पर और आप क्या करेंगे यहाँ पर, अब मुझे इसके थिकनेस चाहिए यहाँ पर, तो जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर तो ये थिकनेस दिखा रहा है आपको कि ये कौन से ऑब्जेक्ट पे काम करेगा, टी कौन सा है, आर एस कौन सा है यहाँ पर, और इस टाइप के अलग-अलग हैं। आपने पॉइंट फाइव यहाँ पर किया, अब मैं क्रिएट करता हूँ और यहाँ पर, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये पॉइंट फाइव का आपके मेजरमेंट के आपका कुछ इस तरह से आ जाएगा। एक यहाँ पे आप हॉरिजॉन्टल पे काम कर सकते हैं और यहाँ पर आप वर्टिकल पे भी काम कर सकते हैं। आप फिर एक रेक्टेंगल लेंगे यहाँ पर, आ, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और मैं इसे आप मिडल फ्रंट और ये बैक कहीं भी रख सकते हैं इसको, और मैं इसकी स्पेसिंग दे देता हूँ तीन इंच। थिकनेस मैंने हाफ दे दी है और डेप्थ मैंने बाय डिफॉल्ट रखी है, और कितने एंगल पे चाहिए, मेरा थर्टी एंगल है यहाँ पर। आपने क्रिएट किया, यहाँ पे आप क्लिक रखेंगे तो आप देखेंगे कि ये कुछ इस तरह से क्रिएट हो गए। एक यहाँ पे क्रिएट हुआ है और एक यहाँ पे क्रिएट हुआ है। तो काफ़ी इजी था बनाना, आप इसे क्रिएट कर सकते हैं। ये दो मैंने देखे कि किस तरह से क्रिएट करते हैं। आ, यहाँ पे इसे आप डिलीट कर सकते हैं अगर आपको इसे समझ आ जाए। आप फिर यहाँ पे एक रेक्टेंगल लेते हैं। आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे एच पे को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपने यहाँ पे एच को सिलेक्ट किया, आप यहाँ पर आएंगे क्रिएट रेक्टेंगल ग्रिल, आपने क्लिक किया। ये ग्रिल का स्पेस पूछ रहा है, अभी मैं ओके कर देता हूँ। तो देख रहे हैं कि यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये कुछ इस तरह का आपको ये ग्रिल आपका आ जाएगा आपकी विंडो पे। फॉर एग्जांपल आपने फिर से इसको सिलेक्ट किया, यहाँ पे इसे सिलेक्ट किया, यहाँ पे सिलेक्ट किया। आप आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे और ये राउंडेड ग्रिल है, यहाँ पे डायमीटर आपसे पूछ रहा है, आपने क्लिक किया तो ये कुछ इस तरह से आप, आप एक और सिलेक्ट कर लेते हैं, फिर आएंगे यहाँ पे, आपने ओके किया तो आप देखेंगे कि आपका जो विंडो का बॉर्डर है वो कुछ इस तरह का आ जाएगा, राउंडेड आ जाएगा। काफ़ी इजी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है बनाना।
तो यहाँ पे आपने देखा कि जो 1001 हमारे पास एक्सटेंशन था, जो उसके टूल्स थे, उसमें काम करना काफ़ी आसान है। प्लग एंड प्ले टूल्स हैं, जस्ट आपको एक बेसिक 2D लाइन क्रिएट करनी है, आपको साइज देना है और वो आपका 3D क्रिएट कर देगी। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमने देखा कि 1001 टूल सेट के जो टूल्स हैं वो किस तरह से हमारी मॉडलिंग में हेल्प करते हैं। तो आई होप आज की क्लास आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।